दोस्तों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आज की इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि किसी भी नोवेल में, ड्रामा में या किसी भी टाइप की स्टोरी में, शॉर्ट स्टोरी में भी ये प्लॉट क्या चीज़ होती है। अगर आप ये समझते हो कि स्टोरी, कहानी, प्लॉट होता है तो दोस्तों आप गलतफहमी में हो। इस वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे ये प्लॉट क्या होता है। इसको अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स भी कहा जाता है। इस वीडियो में मैं डिटेल से समझाने की कोशिश करूंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो की एंड में।
सबसे पहले हम लोग ये समझने की कोशिश करते हैं कि ये प्लॉट आखिर होता क्या है। अ सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स, जिसमें हर एक इवेंट आने वाले इवेंट से जुड़ा हुआ होता है, आने वाले इवेंट को अफेक्ट करता है। और इसके लिए एक प्रिंसिपल होता है दोस्तों, कॉज एंड इफेक्ट का प्रिंसिपल, उस पर ये प्लॉट काम करता है। तो एक इवेंट्स की चेन बनती है, तब एक प्लॉट तैयार होता है, जिसको हम आसान शब्दों में स्टोरी लाइन भी कहते हैं। देखो, हर किसी ने प्लॉट की टाइम द टाइम अपनी अपनी डेफिनेशन दी है, अपने अपने तरीके बताए हैं कि प्लॉट कैसे तैयार होना चाहिए। मैं सबसे पहले आपको ई एम फ्रॉस्टर, आपने नाम सुना होगा, अ पैसेज टू इंडिया वाले, उन्होंने एक वर्क लिखा था एस्पेक्ट्स ऑफ नोवेल। उसके अंदर आपको प्लॉट के बारे में इन्होंने एक बहुत ही अच्छी लाइन लिखकर डेफिनेशन दी है। उन्होंने ये कॉज एंड इफेक्ट को समझाने के लिए क्या बोला है, वो कहते हैं कि स्टोरी और प्लॉट में क्या फ़र्क होता है आपको मालूम है? एक स्टोरी में और एक प्लॉट में क्या फ़र्क होता है? आप कहोगे दोनों सेम से ही लगते हैं, लेकिन ई एम फ्रॉस्टर बोलते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है। देखो, स्टोरी क्या होती है कि एक राजा है, वो मर गया, फिर उसके बाद में क्वीन भी मर गई, उसकी रानी भी मर गई, तो ये हुई स्टोरी। जबकि एक प्लॉट क्या होता है कि राजा मर गया, फिर उसी के गम में रानी भी मर गई, राजा मर गया, उसी के गम में रानी भी मर गई। तो एक इवेंट का असर पड़ा दूसरे इवेंट पर, इसको कहते हैं प्लॉट। बहुत ही अच्छे तरीके से समझा है इस लाइन के थ्रू। तो अगर आप स्टोरी और प्लॉट को एक ही चीज़ समझते हो तो दोस्तों दोनों बहुत अलग-अलग चीज़ें हैं। जैसे मैं आपको एक टाइटैनिक मूवी आई थी, एक फिल्म आई थी, उसमें एक लड़की का सीन है जब वो शिप के सामने वाली रेलिंग पर जाकर खड़ी हो जाती है और हाथ फैला लेती है, जैसे वो उड़ रही हो। आपको याद होगा, सबको याद है ये सीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग भी लगता है, लेकिन ये प्लॉट का हिस्सा नहीं है टेक्निकली। क्या ये सीन एक इवेंट है? आप सवाल पूछो खुद से, क्या ये सीन एक इवेंट है और क्या इसका असर पड़ा दूसरे इवेंट पर? नहीं, तो ये प्लॉट का हिस्सा नहीं है टेक्निकली। तो हम अगर प्लॉट को समझ रहे हैं तो हमें Aristotle ने अपनी पॉलिटिक्स में प्लॉट के बारे में क्या बोला है ये जानना भी ज़रूरी है। देखो, Aristotle ऐसा मानते थे कि प्लॉट को एक होल सिंगल एक्शन में लिखा जाना चाहिए। ये होल सिंगल एक्शन क्या होता है? मतलब प्लॉट अपने आप में कंप्लीट होना चाहिए, यूनिटी ऑफ एक्शन होनी चाहिए। मतलब उसका स्ट्रक्चर जो होता है ना प्लॉट का, वो सेल्फ कंटेन होना चाहिए, बिगिनिंग से मिडल, मिडल से एंड तक। उन्होंने अपने हिसाब से प्ले को दो पार्ट्स में बांट दिया था। पहला पार्ट था कॉम्प्लिकेशन और दूसरा डेनुमन। और उन्होंने प्लॉट के ड्रामेटिक स्ट्रक्चर को बताने के लिए सफोक्लेस, सफोक्लेस आपको मालूम होगा, बहुत ही ग्रेट प्लेराइट थे, उनके वर्क्स का एग्जाम्पल यूज़ किया है। उन्होंने मतलब Aristotle ने सीन्स के भी दो स्पेशल इंटरेस्ट बताए। एक होता है रिवर्सल और दूसरा होता है रिकग्निशन। रिवर्सल तो वो जो एक्शन को नई डायरेक्शन देता है, और रिकग्निशन वो जो प्रोटैगनिस्ट के पास कुछ इंपॉर्टेंट हो वो रिवील करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। रिवर्सल का मतलब पहले वाले सीन में कुछ ऐसा होना चाहिए जिससे दूसरा सीन जुड़े। पॉइंट्स को प्रॉपर, प्रॉपरली सेटअप करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, Aristotle को कैरेक्टर सेंट्रिक प्लॉट बिल्कुल पसंद नहीं थे कि आपने एक आदमी के अराउंड, एक आदमी के आसपास पूरा प्लॉट कर दिया। जैसे कि आप चार्ल्स डिकेंस की नोवेल पढ़ो, ऑलिवर ट्विस्ट, ऑलिवर ट्विस्ट के आसपास सारा प्लॉट कर दिया। तो उनको ऐसे कैरेक्टर सेंट्रिक प्लॉट बिल्कुल पसंद नहीं थे। और इसी के साथ साथ उन्हें एपिसोडिक प्लॉट भी बिल्कुल पसंद नहीं थे। और इसी के साथ साथ उन्होंने कहा कि जो प्लॉट के अंदर एक्शंस होते हैं ना, उनका पर्पस होना चाहिए हमें कोई मॉरल चीज़ सिखाने का, मतलब मॉरलिटी प्ले का सेंटर होनी चाहिए और वो ही प्ले को ग्रेट बनाएगी। अब दोस्तों Aristotle के आइडियाज़ हमने पढ़े। अब हमें एक जर्मन नोवेलिस्ट, एक जर्मन प्लेराइट थे बहुत फेमस, gustav freytag, उनके आइडियाज़ भी पढ़ने पड़ेंगे। उन्होंने एक वर्क लिखा था, डाई टेक्निक डाज ड्रामाज। दोस्तों अगर मैंने गलत प्रोनाउंस किया तो सॉरी, जिसमें इन्होंने फाइव एक्ट ड्रामेटिक स्ट्रक्चर को स्टडी किया और इन्होंने एक पिरामिड बनाया था दोस्तों, जिसको फ्राइटाग पिरामिड भी कहा जाता है। और इस पिरामिड के ज़रिए उन्होंने बताया कि स्टोरी के प्लॉट में पाँच पार्ट्स होने चाहिए। सबसे पहला पार्ट है एक्सपोजिशन, जिसे इंट्रोडक्शन कहा जाता है। दूसरा राइजिंग एक्शन, तीसरा क्लाइमैक्स, चौथा फॉलिंग एक्शन और लास्ट में कैटास्ट्रॉफी, जिसे रेजोल्यूशन भी कहा जाता है। और ड्रामा के पाँचों एक्ट्स इन्हीं पाँचों पार्ट्स को ऐसे ही फॉलो करने चाहिए, जिसे कई लोग ड्रामेटिक आर्क भी कहते हैं। और इन पाँचों पार्ट्स के अलावा उन्होंने तीन टाइप की फोर्सेस भी बताई दोस्तों, इसको भी नोट कर लेना। मैं क्या बोलने जा रहा हूँ आप ढंग से नोट करना। पहली होती है एक्साइटिंग फोर्स, जो राइजिंग एक्शन को लीड करती है। दूसरी होती है ट्रेजिक फोर्स, जो फॉलिंग एक्शन को लीड करती है। और लास्ट में होती है फाइनल सस्पेंस फोर्स, जो कैटास्ट्रॉफी को लीड करती है। अब दोस्तों अगर हम Aristotle की माने तो हमें इन तीनों फोर्सेस को ढंग से फॉलो करना चाहिए। लेकिन फ्राइटैग क्या बोलते हैं कि यहाँ पर एक्साइटिंग फोर्स ज़रूरी है, लेकिन ट्रेजिक फोर्स और फाइनल सस्पेंस फोर्स ऑप्शनल है। अगर राइटर चाहे तो इनको फॉलो करे और ना चाहे तो ना करे। मतलब सिर्फ़ एक्शन ज़रूरी है, बाकी चीज़ें ऑप्शनल है। इसलिए आप देखना मॉडर्न प्लॉट्स में आपको एक्शन ज़्यादा मायने रखता दिखेगा। आप देखना Aristotle के बिल्कुल अपोजिट ये हीरो सेंट्रिक प्लॉट को बढ़ावा दे रहे हैं। उम्मीद करता हूँ इससे आपको, इस वीडियो से, छोटी सी वीडियो से आपको प्लॉट समझ में आया होगा। फ़िलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको प्लॉट का मतलब समझ में आया होगा। जितना क्लियरली हो सके उतना क्लियरली समझाने की कोशिश की है। आपके एग्जाम्स में क्वेश्चंस बनते हैं कि प्लॉट के बारे में लिखो। अब मैं उम्मीद करता हूं इस वीडियो के खत्म होने के बाद में आप प्लॉट के बारे में काफी कुछ जान चुके हैं दोस्तों। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।